अंतर्राष्ट्रीय surajkund mela समाप्त हो गया है। हरियाणा के राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय समापन समारोह के मुख्य अतिथि रहे, जबकि केंद्रीय पर्यटन संस्कृति एवं पूर्वोत्तर विकास मंत्री जी किशन रेड्डी एवं मिजोरम के राज्यपाल डॉक्टर हरि बाबू कंभमपति बतौर विशिष्ट अतिथि पहुंचे। इसके अलावा हरियाणा पर्यटन निगम के चेयरमैन अरविंद यादव, surajkund mela अथॉरिटी के चेयरमैन व भारत सरकार के पर्यटन मंत्रालय के सचिव अरविंद सिंह, हरियाणा टूरिज्म के प्रिंसिपल सेक्रेटरी एमडी सिन्हा सहित कई वरिष्ठ अधिकारी समापन समारोह में भागीदारी करने पहुंचे। मेले का समापन चौपाल नंबर दो पर भव्य रंगारंग कार्यक्रमों के साथ हुआ। मेले में अंतिम दिन 19 फरवरी को दर्शकों की भारी भीड़ उमड़ी। जहां देखो वहां जन सैलाब नजर आ रहा था। दुकानदारों के चेहरे पर चमक नजर आ रही थी। एक छोटी सी जगह पर पूरे भारत की झलक देखने को मिल रही थी। कहीं माटी कला से जुड़े कलाकार लोगों का ध्यान खींच रहे थे तो कहीं पर टेराकोटा पर नक्काशी लोगों का ध्यान खींच रही थी। अपने फन में माहिर कुछ कलाकारों ने लकड़ी व पत्थर को कुछ इस तरह तरसा कि मानो उनमें जान डाल दी हो। समापन समारोह से पहले आज दोपहर हरियाणा पर्यटन निगम के चेयरमैन अरविंद यादव ने पत्रकारों से बात की। अरविंद यादव ने कहा कि एक नई घोषणा करते हुए आगामी दीपावली पर नवंबर माह के प्रथम सप्ताह में surajkund में विशेष मेला आयोजित किया जाएगा। यह मेला आत्मनिर्भर भारत के प्रधानमंत्री के सपने को पूरा करने की ओर एक बड़ा कदम होगा। इस मेले में मेक इन इंडिया की मुहिम को आगे बढ़ाते हुए स्वदेशी उत्पादों को बढ़ावा देने वाले लोगों को आगे लाया जाएगा। वोकल फॉर लोकल की ओर कदम बढ़ाते हुए ऐसे स्वदेशी उत्पादों की ओर आम लोगों का रुझान बढ़ाने के लिए पहल की जाएगी, जो स्वावलंब का उद्देश्य भी पूरा कर रहे हैं। अरविंद यादव ने मेले के शुभारंभ से समापन तक के सफर का भी विस्तार से जिक्र किया। उन्होंने विभिन्न देशों से मेले में पहुंचे प्रतिनिधियों, भारत सरकार व राज्य सरकार का आभार व्यक्त किया।